नमस्कार दोस्तों, आप सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे एमएसएमई, जिसे UDYAM REGISTRATION के नाम से भी जाना जाता है, ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात, इसमें आपको एक भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है, ये टोटली पेपरलेस है, कहीं डिपार्टमेंट में जाके कोई एप्लीकेशन सबमिट नहीं करनी है, ऑनलाइन ही पूरा एप्लीकेशन का प्रोसेस होगा। फ्रेंड्स, एक जो पॉइंट हमेशा आता है कि एमएसएमई की रजिस्ट्रेशन के लिए जीएसटी रजिस्ट्रेशन होना कंपलसरी है, नहीं, ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है। अगर आपके पास है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो कोई मैंडेटरी नहीं है। कुछ चीज़ें जैसे Aadhaar card, PAN card, firm का bank account number, NIC code, number of employees की इसमें रिक्वायरमेंट रहेगी, जो हम ऑनलाइन प्रोसेस करेंगे तो देखते चलेंगे। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, एमएसएमई का नया साइट आ गया है, उसी से आपको MSME REGISTRATION का प्रोसेस करना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। UDYAM registration dot G O V dot I N इसकी वेबसाइट का नाम है। जब आप इस पर ओपन करोगे तो ऐसा इंटरफेस आपको ओपन हो दिखेगा। उस पर आपको फॉर न्यू एंटरप्राइजेस पे क्लिक करना है। न्यू एंटरप्राइजेस पे क्लिक करते ही आधार नंबर और नेम ऑफ एंटरप्रेन्योर पूछेगा। ये प्रोप्राइटरशिप कंसर्न है तो उसका आधार नंबर और नेम आ जाएगा। पार्टनरशिप के केस में जो आपका करता है उसका आधार नंबर और नाम आ जाएगा। एच यू एफ है तो जो आपका एच यू एफ है, एच यू एफ का करता है उसका नाम आ जाएगा। जब आप आधार नंबर और नाम डाल दोगे तो आपको वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी करना है। इस आधार के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी डालना है और प्रोसीड करना है। जब आप प्रोसीड कर दोगे तो ऐसा एक पॉपअप आएगा, your Aadhaar has been successfully verified. फिर वो आपसे पूछेगा कि आपके ऑर्गेनाइजेशन का टाइप बताइए कि आप पार्टनरशिप हो, प्रोप्राइटरशिप हो, कैसे है। आपको पैन नंबर डालना है और पैन नंबर को वैलिडेट करना है। वैलिडेट करते ही एक ऐसा मैसेज आ जाएगा कि आपका पैन जो है सक्सेसफुली वेरीफाइड हो गया है। उसके बाद में आपसे दो इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी। पहली इन्फॉर्मेशन कि आपने प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर का आईटीआर फाइल किया है या नहीं किया। मेरे केस में नो ऑटोमेटिकली आ रहा है क्योंकि जो ये मेरी पार्टनरशिप फर्म है वो इसी फाइनेंशियल ईयर में इनकॉर्पोरेट हुई है, तो इसलिए यहाँ पर प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के आईटीआर में नो आ रहा है। अगर आपके केस में आपने फाइल की है तो आप यस पे क्लिक कर देना। इसी प्रकार से आपके पास जीएसटी नंबर है या नहीं है उसका इन्फॉर्मेशन आपको देना है। मेरे केस में मैंने एग्जेम्प्ट किया हुआ है क्योंकि अभी तक मेरी थ्रेशोल्ड लिमिट 20 लाख तक पहुंची ही नहीं है। ऑटोमेटिकली पैन आधार पे जो आपका नाम है वो यहाँ पर आ जाएगा। जैसे ही आप पैन की डिटेल डालोगे फिर आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी डालना है, जिससे कि अगर फ्यूचर कुछ इन्फॉर्मेशन एमएसएमई को भेजनी है तो इस मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। और आप भी अगर आ, कुछ इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो ये मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर।
फ्रेंड्स, इसके बाद में जो ओनरशिप का परसेंटेज आता है उसमें आपको कुछ नहीं करना है क्योंकि ये नॉन एडिटेबल है। ये जस्ट एक परसेंटेज शो कर रहा है कि पार्टनरशिप केस में ओबीसी, एससी, एसटी का क्या परसेंटेज है क्या नहीं है, वो सब ये यहाँ पर ये बताता है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है। देन हमको ये बताना है कि हम जनरल है, एससी है, एसटी है या ओबीसी है, कैटेगरी हमें सेलेक्ट करनी है। इसी प्रकार से जेंडर में मेल, फीमेल या अदर हमको सेलेक्ट करना है कि आपका केस में क्या है, ठीक है। इसी प्रकार से आपको ये बताना है कि कोई स्पेशली एबल्ड पर्सन है या नहीं है, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। नेम ऑफ एंटरप्राइजेज, अगर जीएसटी नंबर आपने ले रखा है तो जो जीएसटी नंबर पर आपने एंटरप्राइजेज का नाम है वो आप यहाँ पे डाल सकते हो, और अगर नहीं ले रखा है तो आपका जो पैन कार्ड है उससे जो रिफ्लेक्ट हो रहा है वही नाम आप यहाँ पे रहने दीजिए, क्योंकि प्रिंट के टाइम पे जब MSME registration जनरेट होगा तो उस पर यही नाम आएगा। देन आपको ये बताना है कि अगर आप कोई, आपकी कोई प्लांट यूनिट या गोडाउन है तो उसको आप ऐड यूनिट कर सकते हैं और उसका लोकेशन, उसका एड्रेस वगैरह आपको यहाँ पर पूरा डालना है, जिसमें नॉर्मल बिल्डिंग का नाम, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट, जो नॉर्मल चीज़ होती है वो आपको यहाँ पर डालना है। इसी प्रकार से आपको अपना ऑफिस एड्रेस डालना है। ऑफिस एड्रेस में भी name of premises, building, district, state, जो नॉर्मल चीज़ें हैं वो डालना है। अगर आपने पहले कभी ई एम यू या यू एम रजिस्ट्रेशन नंबर ले रखा है तो आपको इनमें से अप्रोप्रिएट बटन चूज करना है। मेरे केस में नहीं है तो मैंने नॉट एप्लीकेबल को क्लिक कर लिया है। फिर आपको बताना है कि आपकी जो एंटरप्राइज है वो इनकॉर्पोरेट कब हुई है, उसका डेट आपको यहाँ पर देना है और साथ ही साथ ये भी बताना है कि आपने अपना बिजनेस या प्रोडक्शन कमेंस कर दिया है। ये हो सकता है कि जो आपकी इनकॉर्पोरेशन डेट हो और डेट ऑफ कमेंसमेंट हो वो अलग-अलग हो सकते हैं, तो अगर जो भी अलग है तो आपको अलग डेट डालनी है। बैंक डिटेल में आपको ये ध्यान रखना है कि सपोज आपका पार्टनरशिप फर्म है तो पार्टनरशिप फर्म का जो बैंक डिटेल है वो आपको देना है, उसमें उसका बैंक का नाम, आईएफएससी कोड और बैंक अकाउंट नंबर देना है। प्रोप्राइटरशिप है तो इंडिविजुअल का बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड नेम चल सकता है। अब आपको 17 में ये सेलेक्ट करना है कि आप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है या आप जैसे ही सर्विसेज में क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो एक्टिविटी ओपन हो जाएगी, नॉन ट्रेडिंग और ट्रेडिंग। एमएसएमई का रजिस्ट्रेशन ट्रेडिंग पर्सन को भी मिलने लग गया है, तो इसमें से आप ये देख लीजिए कि आप एमएसएमई में सर्विस के साथ साथ ट्रेडिंग एक्टिविटी भी करते हैं क्या, वो आपको यहाँ पर चेक करना होगा। अब एनआईसी कोड, जो भी आप बिजनेस करते हैं, जो भी आप ट्रेडिंग करते हैं या सर्विसेज करते हैं, उसके अंदर आपको एनआईसी कोड डालना है। तो एनआईसी कोड के लिए अगर आपको आपकी एक्टिविटी का डिस्क्रिप्शन पता है तो आप जस्ट यहाँ पर सिंपल उसको टाइप कर सकते हैं, वो आपको आपकी आपकी एक्टिविटी से रिलेटेड, अ, जो भी एनआईसी कोड है वो बता देगा और आपको उसको सिंपली सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद में आपको क्या करना है कि वो आपको ये बता देगा कि आपके उस सर्विसेज के accordingly two digit, five, four digit और फाइव डिजिट एनआईसी कोड क्या आ रहे हैं। आपको यहाँ पर सिंपली सर्विस सेलेक्ट करना है, फिर आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। अगर ट्रेडिंग है तो ट्रेडिंग सेलेक्ट करना है, आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। टू डिजिट के हिसाब से सर्च कर सकते हैं, फोर डिजिट के हिसाब से कर सर्च कर सकते हैं और फाइव डिजिट पे आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आप ऐड करेंगे, ऐड करते जाएंगे तो आपकी यहाँ पर वो N I C two digit, four digit और फाइव डिजिट एक्टिविटी ऐड होती जाएगी। आग नाइनटीन में आपको ये बताना है कि आपके कितने एम्प्लॉय हैं आपकी फर्म में, मिनिमम एक तो होना ही चाहिए, एक से ज़्यादा है तो आपको ये पूरा बताना है। उसके बाद एक डिक्लेरेशन देना है। देन प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में आपकी रिटर्न एंड डब्ल्यू डी वी कितनी थी प्लांट एंड मशीनरी की, वो आपको यहाँ पर बताना है इन रुपीज़ में। जब आप यहाँ पर बता देंगे तो फिर उसमें से exclusion, cost, pollution control, research and development और इंडस्ट्रियल सेफ्टी ये कितना है वो भी आपको यहाँ पर बताना है। इसी के साथ साथ आपको आपका टर्नओवर भी देना है प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर का। मेरे केस में क्योंकि मैंने ये नई एंटिटी है तो कुछ भी नहीं है। इसी के साथ साथ आप अगर अदर पोर्टल पर जैसे जेम पोर्टल, TREDS और एनसीएस पोर्टल पर रजिस्टर होना चाहते हैं तो आपको येस या नो सेलेक्ट करना है। मैं नो सेलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे अभी केवल MSME का रजिस्ट्रेशन लेना है। डिस्ट्रिक्ट इंडस्ट्री सेंट्रल आपके पिन कोड के आधार पर आ जाएगा। Submit and get final OTP लेना है। एक पॉपअप आएगा जो आपसे पूछेगा कि आपने जो मोबाइल नंबर ऐड किया है वो करेक्ट है, उस पर क्लिक करोगे तो आपको <clears throat> एक ओटीपी देना है आपके मोबाइल नंबर पर जो आएगा और उसको क्लिक कर देना है। आपका UDYAM REGISTRATION नंबर आपके पास में आ जाएगा। उसको आने के बाद में आपको क्या करना है, print and e verify, verify पे जाना है, प्रिंट उद्यम सर्टिफिकेट पर क्लिक करना है। आपको अपना रजिस्टर्ड रजिस्ट्रेशन नंबर जो आया है उसको यहाँ पे डालना है और मोबाइल नंबर को डालना है, वैलिडेट एंड जनरेट ओटीपी करना है और आप ये जो है आपका रजिस्ट्रेशन प्रिंट कर सकते हैं। इसको एक से दो दिन लगते हैं आने में। फ्रेंड्स, ये एक पूरा कंप्लीट वीडियो था। अगर आप ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस फॉलो करते हैं तो MSME का रजिस्ट्रेशन आपको ऑनलाइन मिल सकता है। <clears throat> अलोंग विथ आप उसको प्रिंट और डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में इसको शेयर कीजिए। टिल देन, हैप्पी जन्माष्टमी, जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।